Good morning student. I am Lata Saxena. We are starting 12th chapter Chand Babu. बाल्यावस्था में बच्चे रंग रूप कद काठी को लेकर एक दूसरे को चिढ़ाते रहते हैं। चाँद नामक बालक के साथ भी ऐसा ही होता है। दोस्तों के दुर्व्यवहार से वह दुखी और परेशान रहता है, किंतु अंत में उसे समझ आ, आ जाता है कि उसकी इस समस्या का समाधान केवल उसके अपने पास है। ये कहानी भी एक ऐसे ही चाँद बाबू नामक बच्चे पर आधारित है, जो कि देखने में बहुत सुंदर नहीं है, लेकिन फिर भी उसका नाम चाँद है। उसकी माँ उसको चाँद बाबू कहकर पुकारती है। उसकी माँ की निगाह में वो संसार का सबसे सुंदर बच्चा है, लेकिन उसके रंग रूप को देखकर उसके साथी उसे हमेशा चिढ़ाते रहते हैं। कोई उसे काला भालू कहता है, कोई काला कौवा कहता है, कोई चाँद, इसी तरह से कोई घर का उजाला, इस तरह से कोई अलग अलग तरीके से लोग उसको परेशान करते हैं। उसके चेहरे पर चेचक के दाग हैं, आँखें छोटी छोटी होती हैं, चपटी नाक, मोटे मोटे होंठ, सीधे सीधे तांत जैसे बाल। देखने में वो बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं लगता है। इस उसके रंग रूप की वजह से उसे सब किसी न किसी तरह से चिढ़ाते रहते हैं। एक दिन वो इतना परेशान हो, हो जाता है कि घर स्कूल से बिना कुछ कहे निकल आता है और जाकर एक बगीचे में गुलमोहर के पेड़ के नीचे बैठ जाता है। वहाँ पर बैठे बैठे उसे नींद आ जाती है और सपने में एक परी आती है जो उसको चाँद बाबू को अपने साथ ले जाती है और परियों के देश में। वहाँ पर चाँद बाबू बहुत सारी परियों के बीच घिर जाता है और वो जब परियाँ उसको चारों साइड से घेर लेती हैं तो चाँद बाबू बहुत खुश हो जाता है। चाँद बाबू कुछ देर तो जरा डरा सहमा रहता है, लेकिन जब वो देखता है कि सब उससे बहुत प्यार से बुला रहे हैं तो वो झिझक और डर उसका दूर हो जाता है। तो सब उसके सारी परियों के साथ वो बैठता है, खाता पीता खेलता है। तब वहाँ पर परियों के देश में वो एक बच्चे से पूछता है, चाँद बाबू तुम तो पढ़ते होगे। एक बच्चा पूछता है तो चाँद बाबू कहता है कि हाँ मैं पढ़ता हूँ। तब वहाँ पर एक बच्चा कहता है कि क्या तुम उन बच कि तुम उन बच चाँद बाबू बताता है कि मेरे साथ ऐसा ऐसा होता है, मेरे क्लास में सब मुझे ऐसे चिढ़ाते हैं, कोई भालू कोई कालू मुझसे कहता है। तो वो बच्चा उसको उनको चाँद बाबू को समझाता है कि कोई तुम्हें ऐसे लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए और तुम्हें बेफिक्र होकर जो काम कर रहे हो सारा ध्यान हम अपनी पढ़ाई और उन चीज़ों पर लगाना चाहिए। ऐसे लोग जो कह रहे हैं उनको कहने देना चाहिए। यदि तुम उनकी बातों का बुरा मानोगे तो वो तुमको और ज़्यादा चढ़ाएँगे। इस तरह से जब चाँद बाबू की नींद खुलती है तो वो इस इन बातों को ध्यान में रखता है और अंत में उस वो अपने व्यवहार को बदल लेता है और एक अलग ही उसको, उसमें आत्मसम्मान भर जाता है। इस तरह से वो किसी की बातों का बुरा नहीं मानता और और धीरे धीरे करके वो बच्चे भी उसको चिढ़ाना बंद कर देते हैं। मास्टर साहब भी उसको बहुत प्यार करने लगते हैं। अब धीरे धीरे सभी बच्चों का व्यवहार उसके प्रति बदल जाता है। Thank you.